तो दोस्तों RBSE Board अजमेर की तरफ से आप सबके लिए दो लेटेस्ट अपडेट आए। एक अपडेट है Practical Exam 2024 को लेके और दूसरा अपडेट है स्टूडेंट की स्कॉलरशिप को लेके। दोनों ही जो अपडेट हैं वो स्कूल साथियों के लिए और स्टूडेंट के लिए बहुत ही खास होने वाले। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI. तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले पहले वाले अपडेट की शुरुआत करते हैं और पहला अपडेट है Practical Exam 2024 को लेके। और ये जो अपडेट है उन स्टूडेंट के लिए है जिन्होंने RBSE Board exam 2024 का प्राइवेट स्टूडेंट के तौर पे आवेदन फॉर्म भरा था। तो ऐसे स्टूडेंट की जो Practical Exam है वो 15 फरवरी से लेके 20 फरवरी 2024 के बीच में आयोजित होने वाली है। तो इस Practical Exam को लेके RBSE Board के द्वारा प्राइवेट स्टूडेंट का Admit Card जारी कर दिया है। तो जिन स्टूडेंट ने प्राइवेट फॉर्म भरा है वो आज ही RBSE Board की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अपना प्रैक्टिकल का Admit Card है वो डाउनलोड कर लीजिएगा। यहां पे आपको अपनी सामान्य जानकारी भरनी है, अपने डिस्ट्रिक्ट की जानकारी आपको भरनी है, आपका Admit Card आपके पास आ जाएगा। और जिस भी प्रैक्टिकल सेंटर में आपका नंबर आया है वहां पर आपको व्यक्तिगत है वो जाना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा, यहां पे जो भी प्राइवेट स्टूडेंट हैं उनको केवल एक ही अवसर दिया जाएगा। यदि आप प्रैक्टिकल देने से चूक जाते हैं या फिर सेंटर में नहीं पहुंचते हैं तो बाद में आपको इसका मौका नहीं दिया जाएगा और आपकी ये कक्षा है वो फेल हो जाएगी। तो समय रहते अपना Admit Card भी डाउनलोड कीजिएगा और जो डेट आपको दी गई है उस डेट पर निर्धारित सेंटर पर आपको है वो पहुंचना है। आशा रखता हूं ये बात आप जरूर समझ गए होंगे। चलिए दूसरे अपडेट की शुरुआत करते हैं। दूसरा जो अपडेट है वो स्कॉलरशिप के लिए। RBSE Board के द्वारा स्कॉलरशिप की आवेदन प्रोसेस है वो शुरू कर दी गई है और ये जो आवेदन फॉर्म है वो 10 फरवरी से लेके 25 फरवरी 2024 तक ऑनलाइन है वो भरे जाएंगे। ये जो स्कॉलरशिप है उन स्टूडेंट के लिए है जो जनरल कैटेगरी से हैं और आर्थिक पिछड़े वर्ग से हैं, यानी जनरल कैटेगरी की जो ईडब्ल्यू श्रेणी होती है उसके अंदर है। तो ऐसे स्टूडेंट की स्कॉलरशिप के आवेदन फॉर्म भरना शुरू है। तो जिन स्टूडेंट ने वर्ष 2023 में कक्षा 10वीं में 80% या इससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं, ऐसे स्टूडेंट इस स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा जिन स्टूडेंट ने वर्ष 2022 में भी इस स्कॉलरशिप के लिए आवेदन किया था तो वो अपनी स्कॉलरशिप का नवीनीकरण के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब आप ये आवेदन कहां से करोगे? यदि आप इस श्रेणी में आते हो तो इसके लिए देखिए आपको अपनी खुद की ही स्कूल से आवेदन करवाना होगा। आप खुद है अपने लेवल पे आवेदन फॉर्म नहीं भर सकते स्कॉलरशिप का। जिस प्रकार से कक्षा 10वीं और 12वीं का बोर्ड फॉर्म भरा जाता है स्कूल की तरफ से, उसी तरह से यहां पे ये स्कॉलरशिप का फॉर्म स्कूल की तरफ से ही भरा जाएगा। तो ये स्कॉलरशिप का आवेदन फॉर्म भरवाने के लिए आपको अपने स्कूल से है वो संपर्क करना चाहिए। भले ही आपने कक्षा दसवीं है वो किसी दूसरी स्कूल से पास की हो, लेकिन फिलहाल आप जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं उसी स्कूल में है आपको ये आवेदन करवाना पड़ेगा। आवेदन के साथ साथ आपको दो तीन दस्तावेजों की खास तौर पे आवश्यकता पड़ने वाली है। एक तो यहां पे आपकी जो मार्कशीट है उसकी आवश्यकता होगी, एक आपका जो आधार कार्ड है उसकी आवश्यकता होगी, और एक सबसे इंपॉर्टेंट दस्तावेज वह है आपकी ईडब्ल्यूएस श्रेणी का सर्टिफिकेट, जो कि एक साल से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। अभी भी आपके पास समय है, ये जो दस्तावेज यदि आपने नहीं बनाया है तो समय रहते हुए बनवा लीजिएगा। आशा रखता हूं ये बात भी आप समझ गए होंगे। अगर इस स्कॉलरशिप के बारे में आपको और कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं, इसके लिए एक सेपरेट वीडियो है आपकी रिक्वेस्ट पे मैं लेके आऊंगा यदि आप ज्यादा से ज्यादा कमेंट करोगे। अन्यथा मैं हर साल इस स्कॉलरशिप के बारे में बताता हूं, इसकी पूरी प्रोसेस बताता हूं। आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हैं बाय RAJ GURU JI, तो हमारी पुरानी वीडियो की मदद है वो ले सकते हैं। हालांकि देखिए रूल वगैरह वगैरह नहीं बदलते हैं, केवल आवेदन डेट वही बदलती है। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।